हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए August 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगस्त मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अगस्त मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। इनफैक्ट जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा रेजोनेट करते हैं, आपको लगता है कि ये साइन आपका है, आप उस साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं August 2024 की Love Tarot Reading. तो चलिए वर्गोस, आप लोगों के लिए देखें कि August 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द हैंगमैन रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से अगस्त स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा स्टक महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग रहा है कि आपके हाथ बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं, जो आप करना चाह रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, जो आप कहना चाह रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, कह पा रहे हैं। और कहीं हो सकता है कि आप थोड़े से एडजस्टमेंट्स, थोड़े से कॉम्प्रोमाइजेज भी अपने Partner के लिए, इस Relationship के लिए कर रहे थे, कर रहे हैं, और कहीं इन्हीं एनर्जीज से खुद को आप बाहर भी निकालना चाह रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए हाइडिंग फ्रॉम यू का कार्ड कहता है कि या तो लिटरली आप अपने Partner से कोई बात छुपा रहे हैं, या फिर आपको लग रहा है कि Partner आपसे कोई बात छुपा रहे हैं, यानी कि एक ट्रांसपेरेंसी आप दोनों के बीच में नहीं है, या फिर you know आप ही अपने Partner से छुप रहे हैं, आप सामने से Partner को फेस नहीं करना चाह रहे हैं, सामने से Partner से बातचीत नहीं करना चाह रहे हैं। और देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन यहाँ पे डर्टी एंड मेसी का कार्ड कहता है कि कोई बात आप दोनों के बीच में हुई। अब देखिए यहाँ पे कुछ के लिए सिंपल आर्ग्यूमेंट हो सकता है, कुछ के लिए हो सकता है कि कोई कंफ्यूजन है, अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है जो काफ़ी ज़्यादा उलझ गई है, जो थोड़ी सी you know dirty यानी कि ख़राब या फिर मेसी सिचुएशन हो गई है। And six of cups reverse का कार्ड कहता है आप थोड़ा सा इमोशनली लो फील कर रहे हैं, पुराने पल जो भी अगर आपने अपने Partner के साथ अच्छे बिताए उनके बारे में सोच रहे हैं, उनको मिस कर रहे हैं, उनकी आपको बहुत याद आ रही है। और कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट कोई Relationship आपको बहुत ज़्यादा याद आ रहा है। देखिए ये कार्ड पास्ट की बात करता है, तो यहाँ तो करंट Partner के साथ पास्ट जो भी टाइम बिताया उसके बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं और उनको बहुत मिस कर रहे हैं, या फिर से कहूँगी पास्ट का कोई Relationship हो सकता है।
जो भी हो, एंड अगस्त के लिए द टॉवर रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक सफोकेशन, एक घुटन आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए, इस सफोकेशन, इस घुटन के लिए सब वर्गोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन जब भी ये कार्ड आता है हम ये कहते हैं कि शायद आप कोई फीलिंग, कोई इमोशन सप्रेस कर रहे हैं या फिर बहुत एक लिमिटेशंस, बहुत एक रिस्ट्रिक्शंस महसूस कर रहे हैं। अब देखिए, ये लिमिटेशन, रिस्ट्रिक्शन सब के लिए डिफर कर सकती है। कुछ के लिए सोसाइटी की तरफ से हो सकता है, कुछ पाबंदियां आप महसूस कर रहे हैं, और स्पेशली जब एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होता है तब सोसाइटी नहीं एक्सेप्ट करती है, या फिर दूसरे रिलीजन में हमें किसी से प्यार हो जाता है तब भी सोसाइटी की तरफ से इश्यूज होते हैं। यहाँ पर ये जो दो एग्जाम्पल्स मेरे माइंड में आए, मैंने आपको बताया, किसी भी तरीके की सोसाइटी या रिलीजन की तरफ से पाबंदियाँ हो सकती हैं जिनकी वजह से एक घुटन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए, जो भी एक्सटर्नल फ्रंट पे हो, मुझे ऐसा लगता है कि हमारे माइंड के negative thoughts, negative belief system सबसे बड़ी पाबंदी होती है। और जब हम इस पाबंदी को अपने माइंड से हटा लेते हैं तो बाहर जो भी हो रहा हो ना, यानी कि एक्सटर्नल फ्रंट पे जो भी हो रहा हो, वो हमें बॉदर नहीं करता है। तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड मल्टी फेसेट का कार्ड कहता है शायद आप एक तरीके से चीज़ों को नहीं सोच पा रहे हैं। कभी आपके मन में कोई थॉट आता है, कभी कोई और थॉट आता है, कभी आप कुछ अपने Partner को कहते हैं या फिर कभी कुछ और अपने Partner को कहते हैं, कहीं you know आप क्लियर नहीं हो पा रहे हैं। और इसीलिए शायद अगस्त एंड में एक एंग्शियस रेस्टलेसनेस एनर्जीज भी आप महसूस कर सकते हैं। और अभी मैंने आपको रीज़न बताया, इसको चेक करके करेक्ट करेंगे तो एंड अगस्त में जो एंग्शियसनेस, जो you know एक रेस्टलेसनेस हमने देखी, उसको भी आप बेटर कर पाएंगे। बेटर इन द सेंस कि उसको आप ठीक कर पाएंगे, उस रेस्टलेसनेस को आप अपने माइंड से, अपनी एनर्जी से हटा पाएंगे। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए, आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर अगस्त स्टार्टिंग में आपके Partner अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे, अपने काम पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं या फिर करने की कोशिश कर रहे हैं और उतना एफर्ट, उतना कोई इनिशिएटिव इस Relationship के लिए नहीं ले रहे हैं। और देखिए, सरफेस लेवल के लिए जो भी उनकी एनर्जीज हों, कहीं डीपर लेवल के लिए डे ड्रीमिंग का कार्ड कहता है मन ही मन वो ख्वाब आपके ही देख रहे हैं, वो सोच आप ही के बारे में रहे हैं। तो देखिए, सरफेस लेवल पे हो सकता है आपको ऐसा लगे कि भाई इनको तो कोई फिक्र ही नहीं है, इनको तो कोई you know परवाह ही नहीं है, ये तो आपके बारे में सोच ही नहीं रहे हैं। तो सरफेस लेवल की उनकी एनर्जी से ज़रूर आपको ऐसा महसूस हो सकता है, लेकिन मन ही मन वो आपके बारे में ही सोच रहे हैं। और देखिए, कोई डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आता हुआ दिख रहा है। अब ये डिस्टेंस सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप लोग बातचीत कर रहे हैं लेकिन मेंटल इमोशनल लेवल पे डिस्टेंस आ रहा है।
कुछ के लिए हो सकता है कि शायद फिजिकल लेवल पे डिस्टेंस आ रहा है, आप दोनों उतना मिल नहीं रहे हैं, उतना कनेक्ट नहीं कर रहे हैं, उतनी बातचीत नहीं कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल कर रहे हैं, आप कुछ के लिए टेम्प्रेरी ट्रैवल हो सकती है, सिर्फ मिड अगस्त में या अगस्त मंथ में हो रही है, उस वजह से एक डिस्टेंस आया। कुछ के लिए हो सकता है जॉब के लिए, पढ़ाई के लिए या किसी भी और रीज़न के लिए आप दोनों में से कोई एक you know दूसरी सिटी में जा रहे हैं, दूसरी कंट्री में जा रहे हैं, उस वजह से डिस्टेंस आया है। तो देखिए, किसी भी तरीके का डिस्टेंस आपके Partner आपके और अपने बीच में महसूस कर रहे हैं और इसीलिए या फिर कोई और भी रीज़न हो सकता है, बहुत ज़्यादा फिक्र कर रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, रात को अच्छे से सोच नहीं, सो नहीं पा रहे हैं, एक स्ट्रेस, एक टेंशन बहुत ज़्यादा उनको हो रही है और उनको ऐसा लग रहा है कि कैसे इस स्ट्रेस, इस टेंशन, इस ओवर थिंकिंग से वो खुद को बाहर निकालें। और शायद एंड अगस्त में इन्हीं एनर्जी से वो खुद को बाहर निकालते हुए भी दिख रहे हैं। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है बहुत प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं। और कुछ वर्गोस के Partner के लिए ये भी हो सकता है कि कोई फीमेल हैं, वो उनकी मदर भी हो सकती हैं, सिस्टर भी हो सकती हैं, फ्रेंड भी हो सकती हैं, कोई भी हो सकता है, कोलीग, कोवर्कर भी हो सकती हैं, जो उनको थोड़ा प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक रहने के लिए कह रही हैं, थोड़ा सा इन्फ्लुएंस कर रही हैं। और डीपर लेवल के लिए रेंदवेज का कार्ड कहता है वो आपसे मिलना चाह रहे हैं, आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, आपको मैसेज करना चाह रहे हैं, आपको कॉल करना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं कि अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए, अगस्त स्टार्टिंग में चीज़ें काफ़ी स्लो जाती हुई दिख रही हैं, या फिर आप लोगों को ऐसा लग सकता है कि जिस डायरेक्शन में आप लोग चाह रहे हैं उस डायरेक्शन में चीज़ें नहीं जा रही हैं। डीपर लेवल के लिए room service do not disturb का कार्ड कहता है अगस्त स्टार्टिंग में आप दोनों ही एक दूसरे से उतना ज़्यादा नहीं मिलते हुए दिख रहे हैं। और हमने आप दोनों के कार्ड्स में भी देखा कि आप विड्रॉ कर रहे हैं, आप उनसे छुप रहे हैं, यहाँ पर हाइडिंग फ्रॉम यू का कार्ड है और आपके Partner शायद आपके बारे में सोच तो बहुत रहे हैं लेकिन कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। और कहीं मिड अगस्त के लिए टुगेदर अगेन का कार्ड कहता है कि जो भी इश्यूज, मसले आप दोनों के बीच में रह रहे हैं, आप दोनों ही मन ही मन इन इश्यूज को सॉल्व करना चाह रहे हैं, रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, एक दूसरे के साथ दोबारा से होना चाह रहे हैं, हमेशा के लिए होना चाह रहे हैं, एक दूसरे की कंपेनियनशिप, एक दूसरे का साथ मिस करते हुए दिख रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी एक दूसरे का साथ चाहते हुए दिख रहे हैं, एक दूसरे का साथ आगे रहे उस पर फोकस करते हुए दिख रहे हैं, लेकिन ये मन ही मन के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि सरफेस लेवल के लिए हाई प्रीस्टेस का कार्ड कहता है कि आप लोग इस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं, यानी कि चाह तो रहे हैं कि चीज़ें रिजॉल्व हो जाएं, अगर कुछ इश्यूज़ मसले हैं तो रिकन्सिलिएशन हो जाए, या फिर एक दूसरे से कनेक्ट करें, डेट पे जाएं, बातचीत करें। ऐसा मन ही मन अगेन आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चाह रहे हैं, लेकिन इसके लिए जो एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं वो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं ले रहे हैं। और देखिए यहाँ पर getting closer, four of pentacles reverse के कार्ड्स भी कहीं इन्हीं एनर्जीज़ को और ज़्यादा कंफर्म कर रहे हैं। गेटिंग क्लोजर का कार्ड फिर से कहता है कि मन ही मन एक दूसरे के बहुत करीब आना चाह रहे हैं, फिजिकल इंटीमेसी चाह रहे हैं, इमोशनल कनेक्ट चाह रहे हैं। इमोशनल कनेक्ट तो खैर होगा ही, लेकिन जैसे होता है ना कि बातचीत करना चाह रहे हैं, डेट पे जाना चाह रहे हैं, मिलना चाह रहे हैं, बहुत एक इंटीमेसी चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं, यानी कि फीलिंग्स, प्यार, मोहब्बत सब कुछ एंड अगस्त में महसूस कर रहे हैं, लेकिन उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, उस तरीके से एक एफर्ट आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। तो मैं यही कहूँगी कि अगर आप अगस्त एंड की या अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर करना चाहते हैं तो होल्ड बैक ना करें और विड्रॉ ना करें, थोड़ा सा वाइजली चीज़ों को समझते हुए, सिचुएशन को समझते हुए एक्शन इनिशिएटिव ज़रूर लें और पहले आप पहले आप ना करें, क्योंकि पहले आप पहले आप में गाड़ी निकल जाती है। तो ये था वर्गोज़ आप लोगों के लिए अगस्त 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।